दुनिया को बदलने में अक्सर दशक या सदिया लग जाती हैं लेकिन कॉरणा वाइरस ने चंद ही दिनों में पूरी दुनिया को बदल दिया सोशल डिस्टेंसिング के चलते हात भले नहीं मिल रहे हो गले भी नहीं मिल रहे हो लेकिन हिंदुस्तान के नमस्ते पर पूरी दुनिया के दिल जरूर मिल रहे है कोरोना वाइरस के चलते दुनिया के सभी बड़े लीडर्स नमस्ते करने की सला दे रहे है इस वक्त वैश्विक स्तर पर बचाव को मधनजर रखते हुए कई देश लॉकडाउन हो गए है जैसे इटली, स्पेइन, फ्रांस कोरोना वाइरस से लड़ने के लिए भारत सरकार भी अपनी तरफ से सभी मुम्किन कोशिश कर रही है लेकिन इस लड़ाई में क्या हम अपना योगदान दे रही है एक अच्छे नागरिक होने का करतव ये निभा रहे है एंड ट्रस्ट मी गाइस, कोरोना की लड़ाई में हमारा हिस्सा, गवर्मेंट या फिर मेडिकल स्टाफ के हिस्से के आगे कुछ भी नहीं है हमसे क्या एक्सपेक्टेशन्स है कोरोना वाइरस को लेकर सचेत रहें अफवाओं पे विश्वास ना करें पूरे इंडिया में मास गैदरिंग पे बैन है तो भीर भाड़ वाले जगों पे ना जाए अगर किसी में कोरोना के सिम्टम्स देखें तो हेल्प लाइन नंबर पे तुरंत कॉन्टाक्ट करके जानकारी दे और इलाज के वक्त मेडिकल स्टाफ का सहयोग दे हम सब इतना तो अपनी रिस्पोंसिबिलिटी मान कर ही सकते हैं और करना भी चाहिए इस वीडियो में मैं आकड़ों की बात नहीं करूँगी बलकि कुछ मुद्दे ऐसे हैं जिन पर बात करना जरूरी है कुछ लोग जो कोरोना वाइरस संक्रमित हैं वो इलाज से भाग क्यों रहे हैं कोरोना का टेस्ट क्यों नहीं करवाना चाहते क्या उन्हें पता नहीं है कि जो भी उनकी कॉंटाक्ट में आएगा, वो भी कोरोना से पीडित हो जाएगा उनकी पडिवार वाले भी सन्दिक्त हो जाएंगे और बच नहीं पाएंगे दोस्तों इस वीडियो में बात करूँगे आपकी कि आप कैसे कोरोना वाइरस को रोकने में योगदान दे सकते हैं वीडियो के एंड तक बने रहें और हाँ एक छूटा सा योगदान आप मेरे चानल को सब्सक्राइब करके भी दे सकते हैं ताकि आप इस रहस्त में वाइरस से जुड़ी सबी खबरों से वाकिफ रहें और दूसरों को भी अवेर कर सकें सबसे पहले बात करते हैं कोरोना से लोग इतने डरे हुए क्यूं हैं जितनी बीमारी खतरनाक होती है उतना ही खतरनाक होता है उस बीमारी के बारे में अधूरा ग्यान और डर यही डर की वज़े से या तो लोग कोरोना वाइरस के लक्षन चुपा रहे हैं या फिर लक्षनों के होते हुए भी जांच नहीं करवाते और इसी वज़े से संक्रमन को आगे फैलते देर भी नहीं लगती। आजकल बहुत सारे स्टेट्स में ये भी देखा गया कि अगर कोई संक्रमित हो जाए उसका टेस्ट पोजिटिव आ जाए तो लोग भागने में भी देरी नहीं करते। तो आने वाला टाइम ही बताएगा। प्लीज जांच और इलाज की पूरी प्रक्रिया से आप डरिये मत। बहुत सामान्य प्रक्रिया है। डॉक्टर नर्से सब देख बाल करते हैं। हाँ इतना जरूर है दोस्तों और परिवार वालों से कुछ समय के लिए अलग रहना पड़ता है। लेकिन ये सब की हिफाज़त के लिए है जिसमें आपका परिवार भी आता है। अब बात करते हैं कि कॉरेंटाइन कैसे कॉरोना से बचाव करता है। क्या कॉरोना के लक्षणों को नजर अंदास करना सही है। या फिर बस ऐसे सोच लेना कि मुझे नहीं होगा मेरी तो इम्मुनिटी स्ट्रॉंग है। सोचने से काम चल जाएगा। कॉरेंटाइन आइसुलेशन स्क्रीनिंग ये शब सुनने में भारी भरकम लग सकते हैं पर इस प्रक्रिया को समझना बहुत जरूरी है। कॉरेंटाइन ये आइसुलेशन उस बिमारी के फैलने के गती को धीमे कर देता है। बाहर कम जाएंगे तो आप इंफेक्ट भी नहीं होंगे और यदि बाए चांस जाने अंजाने में आप में वाइरस है तो बाकी लोग भी इंफेक्ट नहीं हो पाएंगे। स्क्रीनिंग से कॉरना वाइरस के इनिशल सिस्टम जल्दी पकड़ में आ जाते हैं। चाइना इसका लाइब एक्जामपल है वहाँ लोगों को क्वारंटाइन करना बहुत कारगर साबित हुआ। लोगों का सरकारी स्वास्त विभाग में भरोसा ना होना आश्चर्य जनक नहीं है। इंडिया has weak health system around the world. भारत पब्लिक हेल्थ पर अपनी GDP का सिर्फ 1.28% खर्च करता है। WHO की यही जिनता है कि अगर भारत में ये वाइरस फैला तो बहुत मुक्सान हो सकता है। क्योंकि हमारी अबादी बड़ी है, awareness की कमी है और स्वास्ते सुरक्षा का धांचा उतना मजबूत नहीं है। पर इस समय हमें समझना होगा कि ऐसे मुश्किल वक्त पर कम्या निकालना नहीं बलकि आगे आके अपना संयोग देना जरूरी है। हमें ये realization होनी भी जरूरी है कि इस वक्त medical staff हमारा कितना overloaded है। बाकी लोगों के लिए घातक हो सकते हैं। इसका अंदाजा इसी बात से लगा लीजिए कि ये वाइरस चाइना के एक इंसान से फैलना शुरू हुआ और अब 160 देशों में डेट लाग से जादा confirmed cases है। जी हाँ भागना तो अपराद है ही साथ ही आपको ये भी बता दू कि उत्तर परदेश के चीफ मिनिस्टर योगी जी ने कोरंटाइन फैसलीटी के साथ कॉपरेट ना करने वालों के खिलाफ कड़ी कारवाही करते हुए एक मसबूत उधारन सेट किया है। जिसमें उस व्यक्ति को इंडियन पीनल कोर्ट 1860 के सेक्शन 188 के तहट छे महिने तक की जेल और हजार उपे तक का फाइन लग सकता है। क्या इस तरह की कदम फरक लाएंगे। आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, 90% आप लोग मेरी वीडियो देखते हैं, लाइक और कमेंट भी करते हैं, पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। कर लीजे ना प्लीज, आपका एक सब्सक्राइब मुझे होंसला देता है और अच्छा काम करने का। तो चलो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में।